नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस्टेट पर मैं हूँ आपके साथ अनुराख सिंग न्यूस्टेट पर 36 गड़ की राज़पाल अनुसुया उई के जुणने वाली है कुछी देर में इसके पहले भी न्यूस्टेट को राज़पाल ने इंटर्व्यू दिया था दरसल सारे शास्किये काम सरकार देखती है लेकिन सरकार के कामों को रिव्यू सम्वधानिक धाशे के हिसाब से राज़पाल करते हैं ऐसे में अनुसुया उई के न्यूस स्टेट के साथ जुणेंगी और उनसे बापशीत करते हुए तमाम हालातों को बेहतर तरीके से समझने की कोशिशम करेंगे और राज़पाल अनुसुया उई के उनके सियासी सफर पर एक नज़र ढा लिए 1985 से लेकर 1990 तक विधान सभाद दमुआ की विधायक वे रही यानि कि 1985 से उन्होंने सक्री राज़नीती में कदम रखा 1988 और 89 तक मंद्रप्रदेश की महिला एवं बाल विकास मंत्री रही 1998 से लेकर 99 तक भूमी विकास बैंक की प्रभारी अध्यक्ष रही साल 2002-2005 तक राश्ट्री महिला आयोक की सदसे रही साल 2006 राज्य अनुसूची जनजाती आयोक की वे अध्यक्ष रही यानि बड़े-बड़े पदभार उन्होंने समभाले साल 2006 से 2012 तक राज्य सभासा दसे रही साल 2017 में राश्ट्री अनुसूची जनजाती आयोक की उपाध्यक्ष वे रही लेकिन 16 जुलाई 2019 को उन्हें 36 गड़ का राज्य पाल मनाये गया और उसके बाद से अपने जम्मदारी का निर्वहन वे बखुदी कर रही है समधाने का पद पर होते हुए उन्होंने कई बार अपनी बातों को बेबाकी से रखा इससे पहले भी वे नियू स्टेट से जुड़ी हैं और उन्होंने अपनी तमाम बातों को रखा है दूसरी बार वे नियू स्टेट से इस कोरोना काल में जुड़ने जा रही है और उनसे हम तमाम हालातों को बहतर तरीके से समझने की कोशुश करेंगे राज जी के पहले व्यक्ति के हिसाब से वे राज जी को आज कहां खड़ा पाती है किस तरह से परिस्थितिया वे देख रही है भाप रही है क्या सरकार के लिए वे सूच रही है अनुसुया उखे ने कई बार मौझूदा सरकार की तारीफ भी की है तो कई बार वो भी मौके रहे हैं जब विश्व विद्याले संशोधन बिलको लेकर उन्होंने बेबाकी से सरकार का विरोत किया है अनुसुया उखे जी हमार सार जुड़ गई है जो की राजजपाल है शुटिसगड की अनुसुया उखे जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका निजू स्टेट पर सबसे पहले आज सीब्यस्टी के दस्वी के नतीजे घुशित किये गए हैं देश भर के चात्रों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगी शुपकामनाओं के तोर पर उन सभी बच्चों को मेरे तरफ से बहुत-बहुत सुपकामना में देती हूं और यही उनसे अपेक्छा करती हूं कि यह कोरोना के संक्रमक कार के संकट के समय भी आप स्कूल तो प्रारम नहीं हुए हैं फिर भी वो लोग अपनी जैसा उन्होंने अपना रिजल्ट और जो आपने मेहनत करखे सफलता प्राप्त की है आगे भविस में भी वह इसी तरह सफलता प्राप्त करते रहे और ऐसे संक्रमक के समय की जो परिस्थि होगे अगर उनके अंदर कुछ आगे कुछ करने की अगर इक्षा है तो जरूर सपलता प्राप्त करेंगे मेरी बहुत वह सुप कामना इस प्रेदेश के और देश के बच्चों के लिए अनुसुया उकिजी हमारी बात्चीत अगर सिक्षा से शुरू हुई है तो अभी 36 गड पर यह समझने की कुशिश करता हूं दरसल राजजपाल अपने इस तर पर क्या सूचती है उस बिल को लेकर क्योंकि बहुत कम ऐसे मौके देखने को मिले हैं जब सरकार ने कुई सी विधयक को सामे रखा हो और राजजपाल ने उस पर हस्ताक्षर ना किये हूँ देखिए सबसे बड़ी चीज है कि जो विस्विध्याला है एक अपने आप में एक स्वायता यहां पर पूरे देश और दुनिया में सिक्षा के छेतर से जुड़े होने के कारण इसको मिली है ऐसी संस्ताओं को और इसलिए जो सम्मेधानिक तोर पर राजपाल ही उसके संस्त़ाती होते हैं है और अफिया इस तरह को वहां पर इठाला जाता है और जो भी अधिकार कुल अधिकार को को विस्विध्याला कि जो भी संस्ता है उस का संचालन से लेकि को निर्मित ना हो जिस्से की बच्चों का प्रिभाव पड़े और इसलिए उसकी गुनबत्ता सिक्षा की अच्छी हो और बच्चों का एजूकेशन अच्छा मिले और यहाँ पर इंडिपेंडेंडेंसी से काम करें इसक्षा का छेत्र है और इसलिए तमाम सारी चीजों में कुलादीपती का बहुत सारे इसमें अधिकार दिये गए हैं यहां तक कि कुलादीपती की ही द्वारा जो है मतलब जो कॉलेज की कुलपती की न्यूकती और भी बहुत सारी अध्यदेश एक्जामनेशन के लेकर और भी बहुत सारे अधिकार दिये गए हैं तो इसमें समें पर जो स्टेट गॉर्मेंट के दौरह कुछ संसोधन भी इसमें लाए जाते हैं मगर उसमें ये भी देखा जाता है कि खुलाधी-पति के उसके अधिकारों का जो है कहीं हनन तो नहीं हो रहा है इसको भी सासन को देखना चाहिए और जो कुछ भी प्रावधान किये गए हैं उसमें सारे कुलादीपती के जो है मतलब अभी का जो संसोधन है उसमें कुलादीपती के द्वारा ही खोज समीती जो बनाई जाती है खोज समीती के द्वारा जो पैनल बनाई जाती है वो पैनल को सरकार से परामर्स लेकर और उसका कुलादीपती ही राजपाल ही विस विद्धाले के कु अधिकार को कहीं नहीं चीना गया अब चुकि ये गुजरात का भी बताते हैं तो गुजरात में भी वो अधिकार रखा कि मंत्री परिशत की सिपारिस पर कुलादी पती उस पैनल पर जो है सहमत परामर्श से ही कुलादी पती न्यूकती करेगा कहीं पर भी अधिकांस में वि तो और दूसरा यह है कि मैंने UGC का भी जो एक रूल्स बने हुए हैं 2018 का उस पर लिखा है कि कुलादीपती खोज समीती की जो चैन समी पैनल होगी उनके द्वारा उन में से एक वेक्ति को ही कुलादीपती मतलब कुलपती बनाएगा वहां मंत्री परिशत का जिक्र नहीं है और उसमें एक इसपस्ट लिखा है कि एक UGC का भी एक प्रतिनीदी होगा अध्यच के द्वारा नामीनेशन और इन तमाम सारी चीजों में क्या किया है कि वो एक UGC का भी वेक्ति को हटा दिये सदस को दूसरी बात है कि कुलादीपती का भी एक प्रतिनीदी जो चैन समीत जो सिपारिस पर कुलादीपती का अधिकार था उसको मंत्री परिशत कर दिया गया और फिर इसके बाद UGC में यह भी कहा कि कोई विश्विद्याले अगर हमारे रूल्स का बिनियों का अगर उलंगन करता है तो हम ऐसे विश्विद्याले की हम ग्रांट रोग देंगे जो अनुदान देते हैं अब बताइए कि अधिकांस यूनिर्सिटी आज बहुत सारी जो ग्रांट मिलती है तो यह ऐसी संस्ताओं में इस तरह का कुल्पती को हटाना है तो मंत्री परिशत द्वारा सिपारिस पर हटा सकता हर चीज में तो यह ऐसा कभी कोई कहीं का रूल्स न आपको लगता है कि इससे चात्रों के भविश्यों पर किसी तरह से कोई खत्रा होता वो प्रभावित होता किसी तरीके से बिलकुल बिलकुल अभी बहुत सारी जो उन्वर्सेटी अगर ग्रांट रोक ले तो जो बहुत सारी चीजों का जो है पैसा जो आता है करोण़ोंग रोपे का बजेट आता है वहाँ से बिलकुल और दूसरी बात है कि जब मंत्री पर क्यों कुलादीपती को दिया है इसमें अधिकार आप बताईए फिर वो तो पॉल्टिकल प्लेट फार्म बन के रह जाएगा बिल्कुल ठेक और अभी भी मैंने ऐसा भी नहीं है कि जो पूर्व के पूर्व के जो भी है जो चैन समीती है उसमें आप सारे यूजी सी का मेंबर होता है एक कुलादीपती का भी होता है एक सासन का होता है कुलादीपती तो केवल उसमें से जो तीन चार यह लोगों की पैनल होती है उसमें भी कई जगे जो जो कुछे इसमें सासन से भी परामर्स का है मैंने अभी अगर जो नुक्तुपूर में भी किया है तो बकाइदा ये कुल अधिपती का अधिकार है आप इनोंने क्या कर लिया कि मंत्री परिशत को अपना अधिकार बता दिया कि उनकी सिपारिश पर तो ये चीजें मुझे लगता है कि ऐसा भूना नहीं चाहिए ये एक स्वाइपता है हमको सिक्षा के शेतर में और बहुत सारी चीजों में लेकिन इसमें एक बहुत पॉलिटिकल अगर हम पहलू देखें क्योंकि विपक्ष ये कह रहा था कि राज्यपाल पर दबाव सरकार बना रही है अगर मैं उस पर आपका टेक ले पाऊं क्योंकि रमन सिंग ने साफ शब्दों में कहा कि उस विदेयक पर अस्ताक्षर करवा होंगी आप जो भी मेरे से विक्तिगत तोर पर पूछना चाहते हैं मैं उस विदेयक और कानूनी प्रकिरिया पर ही आपको जवाब दूगी ठीक बात है मैं आपने बहुत सारी चीजों को सपष्ट कर भी दिया कि चतिसगड़ की जनता के बीच में बहुत सारी चीजे और म हम आगे में यह जो बिल का जो है निश्चित रूप से यह तमाम सारी जगें हमने जानकारियां पुलाया है सारे स्टेट में भी इस तरह का बिल नहीं है चीज़िए मैं आने वाले समय में और इस पर देखेंगे कि हम लोग सरकार क्या अपना स्टेंड रखती है और फिर इ यूजी सी यूजी सी राजपती जी सभी जी अब अब चटिसगड के दूसरे मुद्धों के अगर हम आपसे बात करें समझने की कोशिश करें आप चूंकि प्रथम व्यक्ति हैं राज्यकी बहुत सारे ऐसे मुद्धे नजर आते हैं जैसे कि नकसलबाद इस वक्त को लेकर जो परिस्थितिया बनी हुई है चतिसगड एक पफ में मैं कोरोना को लेकर बहुत अच्छी स्थिति में नजर आ रहा था पूरे देश में चतिसगड की मिसाले दी जा रही थी लेकिन आज अचानक कोरोना बस्ट आउट इतना हो चुका है कि पिछले एक हफते में इतने ज हमें समय पर जो है अधिकारियों की बैठग भी लिया और सुरू में तो आपको मालूम होगा कि हमारा पूरे इंडिया में सबसे टाप पे हमारा इस्टेट चल रहा था मात्र चारी लोग दोती नहीं लोगी बचे थे और बहुत अच्छी इस्तिति हमारे यहां पर प्रसास मिली थी लेकिन आपने देखा होगा पूरे देश भर में जब से ये प्रवासी मजदूर जो लोग अपने अपने प्रदेशों में जब आए तो इसके बाद दीरे दीरे केवल च्छतिस गड़ राज में ही नहीं अन्य प्रदेशों में भी आप देख रहे हैं महाराष्ट म में और दिली में करनाटा को और इन में कितनी महात्रा में मतलब जिस तरगती के साथ ये फैल रहा है ये मैं समझती हूँ कि इस तरह का जो प्रवासी मजदूरों के वज़े से और जो भी कुछ सरकार के इंदर सरकार के दौरा भी समय समय पर गाइडलाइन मिलते रही है ले मतलब रिकवरी रेड जो है दुनिया के देशों से बहुत अच्छा है और संख्या भी बढ़ रही है और ऐसे ही चतिस गड़ में भी अब वही प्रवासी के कारण लेकिन पूरी तरह से प्रशासन काम में लगा हुआ है और यहां पर बहुत जल्दी रिकवरी भी बहुत ज प्रशान काज़िएगे और क्यांकि यह इस्तिति पूरे देश में बनी है तो हमारा प्रदेश फिर भी हमारे प्रदेश में आप देखेंगे तो दूसरे प्रदेश की सारी में नीटिक हो गये रिकवर बड़ी तेजी से और मैं तो सभी लोगों को पूर में भी कहा कि इसमें डॉक्टरों का बहुत बड़ा रोल है यहां पर, मैंने उन्हें समय समय पर उनका प्रोश्चान दिया, मतलब होसला अब जाई की, और उनको धन्यवाद भी दिया है, प्रेसासन को भी, समने अपनी जगे मीडिया वालों ने भी अपनी बहुत अच्छी भूमी का निभाई है, समाज से भी संस्ता भी सामने आये हैं, और सारे जनप्रतिनीदी लोग ने दलगत राजनीती से उपर उठकर भी, यहां 36 गण में महत्पून भूमी का निभाई है, इसलिए हमारा प्र प्रिदेश की तुल्ला में, लेकिन हमारे यहां पर अभी कंट्रोल में हैं. तो यही कहना है कि इस समय, जिस तरीके से आज पहले तो इतना नहीं था लागडाउन के समय, इतनी बड़ी संख्या में, अब पूरे मतलब तेजी के साथ जो एक महने के अंदर फैला है, तो यह तो मतलब अब सरकार की सारे निर्देश है, गाइडलाइन है, लेकिन इसमें अब जो कि खुद को ही अपने आपको बचाना है, तो कैसे हमको सुरिक्षित रहना है, कैसे हमको सारवजनिक इस्थान में, अगर हम कहीं जा रहे हैं, तो मास्क लगाना है, और हमको एक सोशल डिस्टेंसिंग को भी बनाए रखना है, और बहुत सारी चीजों को हम अवाइ के लोगों को भी एक कहें कि वो दिन में तीन-चार बार जो है, साब उन से भी हाथ दोएं, तो ये बहुत जरूरी है सबजी बगेरा और इसका क्योंकि ये पता नहीं कहां किसके रूप में आ जाता है, जब जब सामने वाला बेक्ती भी अगर हमसे मिल रहा है, उसे भी नह कहां ही रखनी होगी, खुद को ही अगर आपने लापरवाई किया, बिना मास्के अगर निकले, तो निश्चित रूप से वो आपके साथ आ जाएगा, क्योंकि ये इसका कोई इलाज नहीं है, और इम्निटी पावर जिसका है, वो ही रिकवर हो रहा है, वो ही स्वस्त हो रह आप स्वेम बहुत साउधानी और सतरकता से रहें, यही मैं कहना चाहती हूँ, और जहां तक लाउट डाउन की बात है, मैंने इस समय स्वास्त को लेकर भी अपना ख्याल रखा है, और सभी हमारे जो राजभवन के कर्मचारी, अधिकारी, समय समय पर उनको भी मैंने जानी रहने का दिसा निर्देश दिया है, और बाकी का तो जो है अध्यात्मिक मेरी रूची रही है, और मैं आज भी सुवे साम जो है सूस में या गायतरी मा का करती हूँ, ताकि एक अच्छा बातावन और से विस्वास्त के ऊपर भी और एक लोगों को इससे एक अच्छ साथ में नेरूजी मिलती है, पोज़ूटी ने साता है, तो मैं राजबावन में भी हवन कराती हूँ, साथ में मिने ओपन जिम की इसी बीच स्थापना किया है, तो वो भी मैं करती हूँ और सुबह साम जितना भी है क्योंकि ये भी बहुत स्वास्तर सभी के लिए है कि स्वास्त रहना सब चीजे हैं अगर हम स्वास्त नहीं है तो हम समाज और देश के लिए क्या कर सकते हैं बेखुल ठीक मैं और ये एक बहुत-बढ़ा उधारा ने हमारे देश के माननी प्रधा ही हैं और लोगों को भी संदेश देते हैं और इतना उनकी अंदर एक प्रकार से बिल-पावर है कि आज देखिए इतने बड़े परिस्तितियों में चारों तरफ मतलब यह सारा इतना बड़ा संकट आया और किस तरह से उन्होंने देश की जनता के लिए एक मतलब संदेश दे के लिए भी कर रहे हैं जी और प्रधान मंत्री मोधी का भी आपने जिकर किया जाहिर तौर पर लेकिन एक बहुत एक्टिव राज्यपाल के तौर पर अनुसुया हुई के पूरे देश में पहचान रखती हैं क्योंकि हमने आपको बस्तर जाते हुए भी देखा है हमने सू 37 गड़ आगे इस दिशा में प्रोग्रेस कर सकता है सरकारों की कितनी भागेदारी हो सकती है प्रशासन किस तरह से काम कर सकता है कि नहीं सम्मन्द में निश्चित रूप से सरकार प्रशासन का और जनता का जो है पूरा ट्राइबल एरिया है और ये उसमें एक तरफ चुनोती भी है नक्सल उलियों के साथ भी लेकिन अगर हम वहां के लोगों को विश्वास में लेकर और उनको मुक्धारा से अगर जोड के लिए जितनी भी जो सासन और केंदर सरकार राज सरकार की योजना बनाई है अगर समय पर अगर उन तक पहुंचती है तो वह आत्म निर्भरता के साथ जी सकता है और क्योंकि मूल समस्या भी उनकी यह है कि आज बेरोजगारी बहुत है लोगों को वहां पर नौकरी नही है तो वहां का जो नविवक है ट्राइबल है वो घूम रहा है तो उनके लिए कैसे रोजगार से जोड़ा जाए अभी मेरे सामने एक मैं आपको बता रही हूँ यह मीडिया में भी छपा होगा यह बहुत गंभीर मामला है आप लगूबन उपज जो है संस्ता के द्वारा यह जो तेंदू पत्ता है इसका जो लवहांस होता है हर साल का वो लवहांस उन हित संग्रहित जो लोग है आदिवसी जिसके सदस्य हैं उनको ही बाट दिया जाता है अब बताइए दो साल तक सरकार ने वो पैसा पांसो संत्यानवे करोड बैंक में जमा करके रखा और दो स साल की छात्रवत्ती नहीं दी गई और कहा कि वही वो उसमें उनका एकाउंट नहीं था सभी के एकाउंट पहले ही खोल लिये जाते जो मुझे जानकारी मिली और 436 के लगभग करोड समीतियों को देना बागी है आप बताइए यह कोरूना संकट काल का समय था दो साल से उन बच्चों को जो दसवी पास और आटवी पास उन बच्चों को फ्रोशान के लिए रासी दी जाती है अब बताइए गरीबों की क्या इस्तिती है यह सासन को द्यान देना चाहिए कि नहीं प्रेसासन और जब मैंने अभी उस दिन जब मिटिंग लिया तब अभी-अभी 261 क रोड रोपे रिलीज हुआ और अभी मैं क्या कर रही हूँ कि यह तमाम जो पैसा है ब्याज सहित उनको रिटन होना चाहिए मैंने यह कहा है अधिकारियों ने मुझे अस्वस्त किया है और मंतरी जी ने भी कहा है कि आप इनका पैसे के लिए सरकार की सेहमती की क्या है यह उनका पैसा है तो आपने रोग क्यों रखा है नहीं बात क्या आप भी सोचते हैं कि आखिर आप जो ट्राइबल की बात करिए इस से यह नकसल बात का जो मामला आता है और यह आज तो इन लोगों का समाधान समय पर हो आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि उनको मिलना चाहिए था इस कोरोना संकटकाल में बिचारे लोगों के पास ना मजदूरी मिल रही थी ना कुछ तो देना चाहिए था सरकार को यहां बात मैं आपने बिल्कुल ठीक तो वो उन्होंने यह कहा कि उनका एकाउन नहीं खुला बैंकूम में आज उतना चाहिए क्योंकि बहुत लंबे समय से यह दंश 36 गड़ जेलता आ रहा है और हर सरकारे जो आती हैं चुनाप के वक्त में वो कहती है कि हम इससे निजात दिलवा देंगे लेकिन नीती इसके लिए बहुत ठोस होनी चाहिए आपको क्या लगता है किस तरह से इस दिशा में काम करने की जरू होता है कि इस समंद में जो है सरकार के तरफ से मैंने मानी मुक्मंत्री जी से भी बात किया था कि जो लोग आज सिलिंडर हो गए हैं आत्म समर्पन कर दिया है और जो लोग इस तरह के से प्रभावीत अगर जा रहे हैं तो उन सारे चीजों को हमें उनके बारे में समस्या है उसका समधान भी करना चाहिए और उनको नौकरी से लेकर उनके आवास और तमाम सारी चीजें और दूसरी बात है कि इस पर भी चिंतन करने की जरूत है कि आखिर ये नकसलवाद और उसमें क्यों हो रहा है उन कारणों के बाद है और मैं समझती हूं कि मैंने आप को कहा है कि वहां के लोकल लोगों को भी हमें विश्वास में लेना होगा बिल्कुल ठेक ये तमाम चीजें सरकारे बहुत लगने समय से कहती है और मैंने इस बात को सोचा था कि मैं यहां के जन प्रिती नहीं दी जो ट्रैक पूरी कर लीज़े कि मैं आगे में सोच रही थी कि इस जो कोरोना कार काल नहीं होता तो मैं एक मिटिंग क्योंकि मेरे को आदिवासी समाज के सर् вσेमाज के अलग-अलग संस्ता के प्रतिनीदी मिले थे कि ये समझ्ते आदिवासी छेत्र में है मगर शासन प्रसासन ने ये कभी हम से बैट कर हमारे साथ पूछ कर कोई नीती बनाई है आखिर ये क्यों क्या सोचता है आदिवासी समाच तो कहा कि मेडम आप इसकी मिटिंग बुलाई है और हमारे साथ सासन प्रेशासन के साथ बैट कर और चर्चा करिए हम बताएंगे कि इसके रोकनी की क्या मतलब विधान होग देखिए ये तो उन सरकार से पूछिए राजनीतिक बाते में अपने दाइत्व में एक जनकल्यान के लिए लोगों के हितकी बात करूंगी सासन की नीतीगा जो भी कुछ होगा कर दो भूद्य नें मेरि मंत्री जी और इसके बीच में समय समय पर चर्चा होती है मौक मंत्री जी से और कोई भी अगर विशय होता संज्यान में तो मैं लाती हूं और उसका मतलब निराकरन भी उस दिन भी जब मैं चोबे जी से भी बोला और अपने मानि अक्वर जी इसे जो है ना उनसे भी मैंने बहुत सारे विश्यों पर चर्चा की तो निश्चीत रूप से उनका ध्यान जाता है और उसको बहुत बड़ी नाकामी होगी या इस पर बात करना ही कोई लेकिन एक चीज मैं आपसे क्योंकि 36 गड़ के इस वक्त के तमाम परिपेख्शों में यह सवाल बहुत हवा में है संसदी सचीवों की बात मैं आपसे एक बात मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूं कि जब से मैं गवर्नर वनी हूं आप बताईए आपको ऐसा कभी लगा है कि मैं यहां पर बैट कर कोई राजनीती क्या और किसी तरह का किसी को मतलब इस सोच को लेकर कोई ऐसा मेरे तरफ से काम कर रही हूं गया जनरल आप लोग इडिया के लोग है मेरा तो देखिये पहले भी में जब वाजनीती छेत्र में थी तरीके से आपको हर कोई एक अच्छे काम के लिए जाना जाता और जिस आप समयधानी दायरे में रहकर क काम कर रही है या फिर जिन लोगों की बात कर रही है उसके लिए हैट्स आफ में सेल्यूट है और आज आपके आवाज से उन्होंने ये जाना कि राज़ेपाल क्या सोच रही है च्छतिसगर की जनता को लेकर क्योंकि संसदी सचीव का मुद्दा मैं ये तीसरी बार ये सवाल कर रहा हूँ मैं आप क्या सोच रहे हैं इसको लेकर बहुत सारी बाती भी होती रही है कोड भी इस पर अपना वर्डिक्ट दे चुका है बहुत सारी चीज़े साफ भी हुई है अभी हाली में संसदी सचीवों की न्यूकती हुई है बतो राज़पाल आप कैसे देख रही है ऐसे देखिए इस मामले में क्योंकि ये जो संसदी सचीव और बहुत सारी चीज़े अगर कोई भी होती तो सरकार अपनी विवस्ता के तहट और जो भी लगता है कानूनन जो भी प्राउधान है वो करती है बाकी के जो भी कुछ है वो राजनितिक तोर पर उनका अपना पत्या मतला आरो प्रत्यार उपन वो लो करते उससे मेरा क्या लेना देना का समय है क्या कहना चाहेंगी आप कि नई बस यही मैंने कहा कि समय सब लोगों का सहीयोग करके और जनता को भी एक जागरूप करना चाहिए यह कोरोना का जो संकटकाल अभी दिन प्रति दिन बढ़ रहा है और ऐसे में सबी लोगों को सावधानी रखते हुए और जो भी है सोसल डिस्टेंसिंग और मास्क लगा कर और सारवजनी को भीडवार में ना जाए है और बस यह आपके स्वहम के ऊपर है अगर आप सावधान रहेंगे तो आपके पास कोरोणा कभी नहीं आएगा क्योंकि यह कॉरोणा आप स्वहम लेखे आते वो अपने आप नहीं आता है घर में और नांफ के पास में और इप साउधानी रखे और मैं यही सब लोगों से कहूं कि अगर आप सब लोगों ने अगर यह मन में सोच लिया तो हमारे यहां से सीग रही इस प्रिदेश से कोरोना खतम होगा और हम लोग सब लोग मिलकर इसमें विश्चित रूप से हमारी जीत होगी और आपके इस चाहती के लिए 36 गड़ की जनता को बताने के लिए बहुत शुक्रिया मैं समय देने के लिए